जहिन साथियों दोस्तों केस नंबर 377 UPSI केस स्टेटस क्या तो देखें यूपी एसाइ केस स्टेटस में दोस्तों आप लोग जब देखेंगे तो एक नई चीज आप लोग को देखने के लिए मिलेगी केस इस नौस्ट ऑन लिस्ट कनेक्टिड विद रिट 37 पिंचानमे दो हजार बाइस ठीक ना स्टेटस ऑप केस एज फरेस कोरम खाली बैंच टाइप सिंगल जूडियसल व्रांस रिट सिविल केसवल टाइप खाली इस्टेट उत्तरपरदेश डिस्टिक जो है वो लखन हुए तो कहने का मतलब है केस इस नौट ऑन लिस्ट कनेक्टिड विद रिट संक्या 37 पिंचानमे यह का मतलब यह है कि क्या इस केस को 37 पिंचानमे केस की साथ जो लिस्ट है वो कर दिया गया है इसका मतलब देखी 49 और 150 कोल मिलाकर कैंडिडेट है इसमें यह वही रिट संक्या है आप लोग देख लें इस्टेटस अभी भी पैंटिक दिखा रहा है और आज की सुनवाई है 27 2022 की अभी सुनवाई हो पाई यह नहीं हो पाई है इसके बारे में अभी तक कोई information हमें प्राप्त नहीं हुई है और प्राप्त क्या हुई है जिसको भी information प्राप्त होगी वो इस्टेटस को देख कई प्राप्त होगी ठीक न या फिर कोई ऐसा बच्चा इन 49 पचास में से जो इस case को देख रहा हो इस case को डलवाने में involved हो व मैं contact कर सकूँ लेकिन जो case है ना next hearing date यहां पर देखिए first hearing date साथ जो next hearing date में आ रहा case is not on list ठीक ना इस बात का आप लोग मतलब जो है सर्ज कर लीजिए साप साप दोस्तों यहां पर आप लोगों को दिखाई दे रहा है case is not on list लिखा रहा है और connected with rates संक्या 3795 के साथ इसे इस देख लेता हूं कि 3795 में आखिर क्या है यह ठीक ना 3795 में जिसके साथ इसे list किया गया है एक second रुकिये ठीक है भाई या तो कहने का मतलब यह है कि हाथ हम बात कर रहे थे भाई यह जो case 3795 में आखिर यह क्या है तो देखिए बीच में एक थोड़ी सी mistake जो है वो गड़ करने के चक्कर में हूं कि 3795 में जो है वो क्या है और year है 2022 आप लोग भी चेक कर सकते है खुद से ही इसका है 8584 है 8584 है क्या दिखा रहा है हाँ जी अमन्तिर पाठी एंड 16 अदर्स स्टेट यूपी और इसका हम देखते हैं स्टेटस 21 का दिखा रहा है 8622 तो इसके साथ सरलगन किया गया इसके किसका है आकर यह रिट संक्या 3795 हाँ जी 8622 फिलिंग और इससे लगा दिया गया इडिट और प्रजिस्टिशन 8622 ठीक है टैन्थ जून फरस्ट यहरिंग नेस्ट इसकेस इस लाइक भी टूल लिस्टिट उन 15 सेप्टेंबर 2222 तो कहने का मतलब है यह अब 15 सेप्टेंबर तक का जो मसला है वो हो गया है क्या तो देखिए अभी जो है असमंचस की इस्टिदिश जो है वो बनी हुई यह पूरी तरीके से किया हुआ है क्या हुआ है पूरी दरीके से केसे जो निखा रहा है पहले मैं conclusion निकाल लूँ उसके बाद मैं दोस्तों आप लोग को साम तक मैं update कर दूँगा ठीक ना फिलाल यही update है आप लोग खुद से भी चेक कर सकते हैं